हेलो दोस्तों, welcome back to my channel Petsinfomania. आज हम डिस्कस करेंगे दो बहुत ही पावरफुल और पॉपुलर dog breeds के बीच एक एपिक कंपैरिजन, rottweiler और doberman pinscher. दोनों ब्रीड्स अपने strength, intelligence और loyalty के लिए दुनिया भर में फेमस हैं, पर इन दोनों में से कौन सा डॉग आपके लिए बेटर कंपैरिजन हो सकता है? आज की इस वीडियो में हम इन दोनों डॉग्स के हर एक एस्पेक्ट को डिटेल में कवर करेंगे, इनका size, weight, temperament, training, health issues और बहुत कुछ। तो अगर आप एक पावरफुल डॉग ढूंढ रहे हो या बस ऐसे ही इंटरेस्टेड हो इन ब्रीड्स के बारे में, तो इस वीडियो को जरूर एंड तक देखिएगा। इसमें मैं इनकी bite force का कंपैरिजन भी करूंगा और इनके मार्केट प्राइस भी हाईलाइट करूंगा। तो बिना किसी डिले के चलिए शुरू करते हैं। लेकिन उससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, so do subscribe my channel, like my video. चलते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम इन दोनों dog breeds के ओरिजिन के बारे में बात करते हैं, जो कि थोड़ा बोरिंग है, बट हिस्ट्री एंड ओरिजिन का जानना भी बहुत जरूरी होता है। रॉटवाइलर्स का ओरिजिन जर्मनी से है और ये एक बहुत ही पुरानी ब्रीड है। एंशिएंट रोम के टाइम से ये डॉग्स कैटल को हर्ड करते थे और प्रोटेक्ट करते थे। रॉटवाइलर्स को उनकी strength और पावर के लिए जानते हैं। ओवर टाइम ये पुलिस और मिलिट्री डॉग्स बन गए हैं क्योंकि ये हाईली इंटेलिजेंट और प्रोटेक्टिव होते हैं। On the other hand Doberman का ओरिजिन भी जर्मनी से है और इन्हें नाइनटीन सेंचुरी में एक टैक्स कलेक्टर लुइस doberman ने डेवलप किया था। लुइस को एक ऐसे डॉग की जरूरत थी जो स्ट्रॉन्ग, फास्ट और प्रोटेक्टिव हो, तभी doberman ब्रीड का जन्म हुआ और ये डॉग एक एक्सेप्शनल गार्ड डॉग के रूप में पॉपुलर हो गया। तो दोस्तों, दोनों डॉग्स का ओरिजिन तो सिमिलर है, पर इनकी डेवलपमेंट और रोल्स टाइम के साथ काफी डिफरेंट हो गई। चलिए अब बात करते हैं इन दोनों ब्रीड्स के फिजिकल अपीयरेंस की, क्योंकि ये दोनों डॉग्स बहुत ही इंप्रेसिव दिखते हैं। तो बात करते हैं इनके Size और हाइट की। रॉटवाइलर्स का हाइट लगभग 61 से 69 सेंटीमीटर्स के बीच होता है और फीमेल्स थोड़ी छोटी होती हैं, अराउंड 56 से 63 सेंटीमीटर्स। वेयर एज डॉबरमैन्स थोड़े लंबी ब्रीड है विद मेल्स मेजरिंग 68 से 72 सेंटीमीटर्स और फीमेल्स का हाइट 63 से 68 सेंटीमीटर्स हो सकता है। बात करें अगर इनके वेट की, रॉटवाइलर्स हैवी और मस्कुलर डॉग होते हैं जिनका वेट हो सकता है अराउंड 50 केजी से 60 केजी तक, वेयर एज डॉबरमैन्स रिलेटिवली लाइट होते हैं तो इनका वेट हो सकता है अराउंड 40 टू 45 केजी। दोस्तों, Size और वेट के मामले में रॉटवाइलर्स ज्यादा हैवी और स्ट्रॉन्ग दिखते हैं, जबकि doberman लंबी और लीन बॉडी रखते हैं। अब बात करते हैं इन डॉग्स के temperament और personality की। रॉटवाइलर्स का temperament काम और कॉन्फिडेंट होता है। ये थोड़े अलूफ रहते हैं और जब तक उन्हें थ्रेट फील नहीं होता ये एग्रेशन नहीं दिखाते। रॉटवाइलर्स अपने परिवार के साथ बहुत लॉयल और प्रोटेक्टिव होते हैं और उन्हें अच्छा गार्ड डॉग माना जाता है, लेकिन इन्हें प्रॉपर ट्रेनिंग की जरूरत होती है क्योंकि अगर गलत हाथों में आए तो ये बहुत जिद्दी या एग्रेसिव भी हो सकते हैं और हो सकता है कि आपके कंट्रोल से बाहर हो जाए। doberman का temperament थोड़ा ज्यादा अलर्ट और एक्टिव होता है। ये फास्ट लर्नर्स होते हैं और अपने ओनर्स के साथ स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बना लेते हैं। doberman हाईली ट्रेनेबल होते हैं और उनका शार्प माइंड उन्हें एक बहुत ही इंटेलिजेंट गार्ड डॉग बनाता है। ये फ्रेंडली हो सकते हैं पर डेंजर के टाइम पे क्विकली रिएक्ट करते हैं। सो temperament के बेसिस पे अगर आपको एक काम, मस्कुलर और पावरफुल प्रोटेक्टर चाहिए तो rottweiler आपके लिए बेस्ट चॉइस हो सकता है। अगर आपको एजाइल, इंटेलिजेंट और फास्ट रिएक्टिंग डॉग चाहिए तो doberman आपके लिए परफेक्ट होगा। अब बात करते हैं इनकी ट्रेनेबिलिटी और intelligence की। ट्रेनिंग के मामले में दोनों ही ब्रीड्स अलग अलग हैं, तो चलिए देखते हैं इनकी ट्रेनेबिलिटी स्कोर। रॉटवाइलर्स बहुत इंटेलिजेंट होते हैं पर इन्हें अर्ली और कंसिस्टेंट ट्रेनिंग की जरूरत होती है। ये थोड़ा स्लो लर्नर्स हो सकते हैं कंपेयर टू doberman, पर जब इन्हें अच्छे से ट्रेन किया जाए तो ये अपने ओनर्स के कमांड बहुत अच्छे से फॉलो करते हैं। इनका गार्ड इंस्टिंक्ट नेचुरली स्ट्रांग होता है तो प्रोटेक्शन ट्रेनिंग में भी ये एक्सेल करते हैं। वेयर एज doberman को दुनिया का मोस्ट इंटेलिजेंट डॉग्स में से एक माना जाता है। ये बहुत फास्ट लर्नर्स होते हैं और इजीली ट्रेन हो जाते हैं। उनका ओबीडियंस और intelligence लेवल इतना हाई होता है कि ये पुलिस और सर्च रेस्क्यू मिशंस के लिए भी यूज होते हैं। अगर आप फर्स्ट टाइम डॉग ओनर हो तो doberman आपके लिए थोड़ा ईजियर हो सकता है ट्रेन करने के लिए, लेकिन अगर आपको एक डॉग चाहिए जो ज्यादा प्रोटेक्टिव हो और आप एक्सपीरियंस्ड हो तो रॉटवाइलर्स की ट्रेनिंग आपको ज्यादा चैलेंजिंग पर रिवॉर्डिंग लग सकती है। So it depends on you. अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो rottweiler रख लो, अगर नहीं है, फर्स्ट टाइम डॉग ओनर हो, पहली दफा डॉग रख रहे हो तो doberman की तरफ आओ। सो गाइस, अब बात कर लेते हैं थोड़ी सी इनकी हेल्थ और लाइफ स्पैन की। रॉटवाइलर्स जनरली हेल्दी डॉग्स होते हैं पर इन्हें हिप डिस्प्लाजिया और ओबेसिटी जैसे हेल्थ इश्यूज फेस करने पड़ते हैं। इनका लाइफ स्पैन आठ से दस साल तक होता है, जो मीडियम Size डॉग्स के लिए एक स्टैंडर्ड है। रेगुलर वेट चेकअप्स और प्रॉपर डाइट के साथ ये अपनी लाइफ एक्सपेक्टेंसी तक हेल्दी रह सकते हैं। doberman भी काफी हेल्दी ब्रीड होती है, लेकिन इन्हें दिल से कुछ जेनेटिक प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ सकती हैं, जैसे कार्डियोमायोपैथी। इनका लाइफ स्पैन थोड़ा ज्यादा होता है, अराउंड दस से बारह साल। इन्हें भी रेगुलर एक्सरसाइज और प्रॉपर न्यूट्रिशन की जरूरत होती है ताकि ये फिट और हेल्दी रहे। दोनों ब्रीड्स का लाइफ स्पैन और हेल्थ इशू सिमिलर हैं पर जेनेटिक फैक्टर्स के हिसाब से वेरी कर सकते हैं, इसलिए हमेशा सर्टिफाइड ब्रीडर से डॉग्स लेना इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, अब कंपेयर करते हैं इनका मेन कंपैरिजन जो है इन dog breeds की bite force. Rottweiler have one of the most powerful bite force among domestic dogs. इसका मतलब ये है कि जितने भी घरों में रखे जाने वाले डॉग्स हैं, rottweiler की bite force उनके बीच में सबसे ज्यादा होती है। That is around 328 PSI, जिसको हम पाउंड पर स्क्वायर इंच भी कहते हैं। वेयर एज अगर doberman की bite force को कंपेयर किया जाए तो rottweiler से थोड़ी सी कम होती है and that is around 300 PSI।
So आप अंदाजा लगा सकते हो कि दोनों dog breeds में bite force Rottweiler की ज्यादा है, क्योंकि ये मस्क्यूलर है तो इसके अंदर जोर भी ज्यादा होता है। doberman थोड़े लाइट होते हैं बट काफी एक्टिव होते हैं और बहुत जल्दी अलर्ट हो जाते हैं। तो अगर bite force की समरी निकाली जाए तो rottweiler की bite force stronger है, doberman स्पीड में ज्यादा एक्सेल होता है, इसके क्विक रिएक्शंस होते हैं, making both breeds formidable in their own way. दोनों ही अपने हिसाब से परफेक्ट ब्रीड्स हैं। सो गाइस, अब बात करते हैं इनके प्राइसेस के बारे में। इंडिया में ये dog breeds हमें कितने की पड़ती हैं, इस चीज को लेके लोग बहुत कंफ्यूज होते हैं। कोई महंगा ले लेता है, कोई सस्ता ले लेता है और लोग अपने अपने प्राइसेस मेंशन करते रहते हैं। बट आपने कमेंट्स में जरूर मेंशन करना है कि अगर आपके पास इन दोनों dog breeds में से कोई एक dog breed है तो कमेंट्स में उनके प्राइसेस जरूर लिखिएगा ताकि लोगों को अवेयरनेस मिल सके, क्योंकि ये एक बड़ा फैक्टर होता है। डॉग परचेस करते हैं लोग और लोगों के साथ स्कैम होता है, सो इसलिए इसको मेंशन करना भी जरूरी है। सो बात करें अगर प्राइसेस की, इंडिया में रॉटवाइलर्स का प्राइस पच्चीस हजार से साठ हजार तक होता है। Price, blood line, breeder quality और लोकेशन के हिसाब से चेंज होता है। इस चीज को जरूर याद रखना कि अगर आप किसी टॉप सिटी में रहते हो तो वहां पे प्राइसेस आपको हायर मिलेंगे, लेकिन अगर आप किसी टाउन, विलेज या किसी ऐसी जगह पे रहते हो जहां पे बहुत कॉमन है rottweiler तो वहां पे आपको प्राइसेस कम मिलेंगे। इसलिए मैं एक एवरेज प्राइस देता हूं, that is twenty five thousand से साठ हजार तक। वेयर एज अगर doberman की बात करें तो doberman rottweiler के हिसाब से थोड़े सस्ते होते हैं। इंडिया के अंदर ये आपको मिल सकते हैं पंद्रह हजार से चालीस हजार तक, but still depends on the quality. जितनी क्वालिटी हाई होगी उतने प्राइसेस ऊपर चले जाएंगे। सो, अगर प्राइस कंपैरिजन की बात की जाए तो बजट के हिसाब से doberman को रखना ईजी है, rottweiler को रखना थोड़ा एक्सपेंसिव है। और सिर्फ खरीदने तक बात नहीं होती, उसके बाद के एक्सपेंसेस भी काफी ज्यादा होते हैं। सो डिपेंड करता है कि डॉग कैसा है। जितना मस्क्यूलर हैवी डॉग होगा उतने ज्यादा उस पर खर्चे होंगे और जितना लाइट डॉग होगा उतने कम उस पर एक्सपेंसेस आएंगे। तो दोस्तों अब आते हैं अपने फाइनल क्वेश्चन के पीछे, that is कौन सा डॉग आपके लिए बेटर है, rottweiler या doberman pinscher. अगर आपको एक स्ट्रॉन्ग मस्क्यूलर और काम प्रोटेक्टर चाहिए जो अपनी परिवार को प्रोटेक्ट करे तो rottweiler आपके लिए बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। लेकिन अगर आपको एक इंटेलिजेंट, एजाइल और फास्ट रिएक्टिंग डॉग चाहिए जो ज्यादा अलर्ट हो और इजी टू ट्रेन हो तो doberman pinscher आपके लिए परफेक्ट रहेगा। आपका चॉइस आपके पर्सनल प्रेफरेंस, लिविंग कंडीशंस और ट्रेनिंग एक्सपीरियंस पर डिपेंड करता है। तो आपको कौन सा ब्रीड ज्यादा पसंद आए कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। सो गाइज यही थी आज की वीडियो। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो भाई लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन को दबा देना ताकि हर आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। और कमेंट्स में जरूर बताइएगा if there is anything missing. Love you all.